नमस्कार बच्चों, आप सभी का हमारे चैनल Ideal Dev Classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए ब्रिज कोर्स लेके आए हैं जो कक्षा नौवीं का है और विषय क्या है आपका गणित, और ये सत्र 2023-24 के लिए है। और इस ब्रिज कोर्स के अंतर्गत कौन सी कार्य पुस्तिका दी गई है? विद्यार्थी कार्य पुस्तिका। इस पर विद्यार्थी को कार्य करना है और इस विद्यार्थी कार्य पुस्तिका के माध्यम से आज हम आपको भिन्न का कार्य पत्रक 15 बताएंगे। इसमें आपको भिन्न जैसे समय से संबंधित है, कुछ चाल से संबंधित प्रश्न है, इबारती प्रश्न है, इन इबारती प्रश्नों को कैसे हल करना है आपको हम कार्यपत्रक 15 में बताएंगे। चलिए देखते हैं। और यह विद्यार्थी जो कार्यपुस्तिका है समग्र शिक्षा अभियान सेकेंडरी एजुकेशन लोक शिक्षण स्कूल शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश द्वारा सत्र 2023-24 के लिए बनाया गया है। इसका कार्यपत्रक 15 देखेंगे। कार्यपत्रक 15 क्या कह रहा है, पढ़िए उसे। उसका पहला प्रश्न क्या दिया है, आशा 250 पन्नों वाली एक किताब के 75 पन्ने पढ़ती है, बबीता इसी किताब का 1/2 भाग पढ़ती है, तो किसने कम पढ़ा? तो देखिए आशा क्या करती है, जो दो जो किताब है कितने पन्ने वाली किताब है, 250 पन्ने वाली किताब है, जिसमें आशा कितना पढ़ लेती है, 75 पन्ने पढ़ लेती है, पूरा भाग पढ़ लेती है, 75 पन्ने हो गए यहाँ पे। और बबीता इसी किताब का कितना, 1/2 भाग, 1/2 भाग मीन्स आधा पढ़ती है। आप इसको मौखिक भी निकाल सकते हैं। 1/2 मीन्स क्या होता है, आधा, आधा यानी 250 का आधा कितना हो गया आपका, 125। तो 125 पन्ने किसने पढ़ ली, बबीता ने पढ़ी, और आशा ने कितने, 75 पन्ने। अब इसमें क्वेश्चन क्या है, किसने कम पढ़ा, तो आपके पास सीधे आंसर आ जाएगा, क्योंकि 125 पन्ने कौन पढ़ रही है, बबीता पढ़ रही है, क्योंकि जो किताब है किताब के आधे पन्ने, 1/2 मीन्स क्या हुआ, आधा, 250 पन्ने, 250 का आधा क्या हो गया, 125, 125 पन्ने बबीता पढ़ती है और आशा 75 पन्ने, तो किसने कम पढ़ा, तो आशा ने कम पढ़ा। ये मौखिक आपको हल करके बता दिए। अब देखिए किताब के कुल कितने पन्ने हैं, 250। आशा कितना पढ़ती है, 75 पन्ने पढ़ती है। बबीता किताब का 1/2 भाग, 1/2 भाग मीन्स किताब के कुल पन्ने गुणित 1/2, 250 पन्ने हैं किताब के कुल, उसमें किसका गुणा कर दिया हमने, 1/2 का गुणा कर दिए। जब 2 का भाग 250 दिए तो 125 पन्ने, तो आपको यहाँ बता देना है 125 पन्ने बबीता ने पढ़ी, आशा ने 75 पन्ने पढ़ी, तो किसने कम पन्ने पढ़ी, आशा ने कम पढ़ी। तो यहाँ लिख देंगे अतः आशा ने कम पढ़े। किसने किसने कम पढ़ा, तो आशा ने कम पढ़ा। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर 1 यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर 2। रहीम ने 1 घंटे के 3/6 भाग तक व्यायाम किया। रहीम ने क्या किया, 1 घंटा जो था उसके 3/6 भाग तक व्यायाम किया, जबकि रोहित ने एक जबकि रोहित ने 1 घंटे के 3/4 भाग तक व्यायाम किया। किसने ज़्यादा लंबे समय तक व्यायाम किया, रोहित ने या देखिए यहाँ पे क्या रहीम ने, तो अब आपको कैसे करना है, सबसे देखो रहीम ने व्यायाम किया कितना, एक घंटे में से कितने भाग पे, एक घंटे का तीन बटे छः, तो एक गुणे तीन बटे छः, तीन बटे छः घंटे व्यायाम किया उसने। फिर उसके बाद रोहित ने व्यायाम किया एक घंटे का तीन बटे चार, तो एक गुणे तीन बटे चार बराबर क्या आ गया, तीन बटे चार घंटे। रहीम ने कितने घंटे किया, तीन बटे छः घंटे व्यायाम किया। रोहित ने व्यायाम किया एक बटे तीन बटे चार घंटे व्यायाम किया। अब ये हमने लिख दिए। अब यहाँ आपको बताना है कि किसने ज़्यादा लंबे समय तक व्यायाम किया, तीन बटे छः घंटे या तीन बटे चार घंटे। जब तक इन दोनों के हर समान नहीं होंगे तो आप नहीं बता पाओगे। तो क्या कर लीजिए, इनके हर समान कर लीजिए। हर समान करने के बाद बता देंगे कि तीन बटे चार बड़ा है तीन बटे छः से। तीन बटे चार किसने किया था, रोहित ने। तो रोहित ने लंबे समय तक व्यायाम किया। अब कैसे मालूम चला, यहाँ पे हमारे साथ कठिनाई आएगी। हम क्या करेंगे, इनके हर समान कर लेंगे। जैसे तीन बटे चार है, तीन बटे छः है। अब इसका हर समान करने के लिए आपका जो रोहित का तीन बटे चार है तो चार का गुणा कर दीजिए, या आप दोनों साइड पे जैसे भी आपको बराबर करना है तो बराबर कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे किसका गुणा करके कर देते हैं हम, चार का। चार का अंश में भी गुणा कर दो और हर का, किसके चार का, जो रोहित का तीन बटे चार है उस चार का गुणा हर का इसमें करके देखते हैं हम। तो ये हो गया चार तिया बारह, छः चौके चौबीस। ये किसके लिए किए थे हमने, रहीम के लिए। अब रोहित के लिए करेंगे तो रोहित का क्या है, तीन बटे चार घंटे है, इसका भी हर समान करना है। तो अब इसका हर समान करने के लिए क्या करेंगे हम, रहीम का जो घंटे हैं तीन बटे छः, उसका हर क्या है छः, छः का ऊपर भी गुणा कर देंगे और छः का नीचे भी गुणा कर देंगे। कितना हो गया, छः तिरी अठारह, ये अठारह आ गया आपका। उसके बाद देखिए यहाँ पे चार का छः में गुणा की, छः चौके चौबीस। अब दोनों के हर समान हो गए। जब दोनों के हर समान हो जाते हैं तो आप बता सकते हैं कि कौन सी संख्या बड़ी है और कौन सी छोटी है। जब हर दोनों के समान होते हैं तो बड़े अंश वाली संख्या बड़ी कहलाती है और छोटे अंश वाली संख्या छोटी कहलाती है। तो किसका, देखिए यहाँ पे अठारह बटे चौबीस और ये बारह बटे चौबीस, बड़ा क्या है अठारह, तो अठारह बटे चौबीस क्या होगा, बड़ा होगा। जो बड़ा है वह अधिक लंबे समय तक कार्य करेगा। तो ये आपका किसका आंसर आ जाएगा, तीन बटे चार। अब तीन बटे चार किसका मान है, किसका, किसने किया व्यायाम तीन बटे चार घंटे, रोहित ने। तो हम बता देंगे यहाँ पे रोहित ने ज़्यादा समय तक व्यायाम किया। इस प्रकार से आप लिख के हल कर सकते हैं। ये रफ में निकाल लिए। इस प्रकार से छोटी बड़ी बताने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों भिन्नों का हर समान करना पड़ता है। इस प्रकार प्रश्न नंबर दो कंप्लीट हुआ। इसके बाद नेक्स्ट अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन क्या कह रहा है, रितु ने एक सेब का तीन बटे पाँच भाग खाया। किसने, रितु ने एक सेब का तीन बटे पाँच भाग खाया और शेष सेब अब उसके भाई सोमू को खा ने खाया। एक सेब था आपका, कितना सेब था, एक सेब, उसका तीन बटे पाँच भाग किसने खाया बताइए, रितु ने।
और शेष सेब जो तीन बटे पाँच भाग खाने के बाद जो बचा सेब है उसको किसने खाया? उसके भाई सोमू ने खाया। सेब का कितना भाग सोमू ने खाया और किसका हिस्सा ज़्यादा था, कितना ज़्यादा था? तो सबसे पहले <coughs> आप क्या करेंगे, जैसे आप यहाँ लिख दीजिए सेब कितने थे, एक। रितु ने सेब खाया <coughs> तीन बटे पाँच, तो जो एक सेब में से सोमू ने खाया, सोमू ने कितना खाया होगा, जो कुल सेब में से जो रितु ने जितना सेब खाया उसको घटा देंगे, तो एक में से तीन बटे पाँच को घटाएंगे। जब एक के भागित कुछ नहीं तो क्या है, एक। अब इसका लघुत्तम क्या आ गया, पाँच, और इस पाँच का एक में गुणा कर दिए, तीन एक गुणा पाँच एकम पाँच, एक का तीन में गुणा की तीन एकम तीन, पाँच में से तीन घटाए कितना आ गया, दो बटा पाँच। सोमू ने कितना सेब खाया, दो बटे पाँच भाग खाया, और रितु ने कितना खाया, तीन बटे पाँच। तो अब यहाँ पे आपको प्रश्न था कि सेब का कितना भाग सोनू ने खाया, सोमू ने खाया, सोमू के द्वारा खाया गया भाग कितना हो गया, दो बटे पाँच। रितु द्वारा खाया गया सेब कितना है, तीन बटे पाँच। अब इसमें देखिए किसका हिस्सा ज़्यादा था, किसका हिस्सा ज़्यादा था, उससे पहले कितना ज़्यादा था, तो किसका हिस्सा ज़्यादा था, तो हमको यहाँ पे पहले तुलना कर लेते हैं हम। सोमू का हिस्सा दो बटे पाँच भाग है और रितु का हिस्सा तीन बटे पाँच भाग है। अब इसके हर समान है, हर समान है तो हम बता सकते हैं कि किसने ज़्यादा खाया, बता सकते हैं ना, क्योंकि जिसका अंश बड़ा होगा उसने ज़्यादा खाया। तो रितु का हिस्सा ज़्यादा था, किसका हिस्सा ज़्यादा था, रितु का हिस्सा ज़्यादा था। अब कितना ज़्यादा था, तो कितना ज़्यादा निकालने के लिए रितु के हिस्से में से सोमू के हिस्से को घटा देंगे। तो रितु का हिस्सा तीन बटे पाँच ऋण दो बटे पाँच किसका हो गया, सोमू का। तो अब तीन बटे पाँच में से दो बटे पाँच को घटाए, इसका हर समान है, लघुत्तम क्या आ जाएगा पाँच, और अंश जैसा का वैसा तीन ऋण दो, तीन में से दो घटाए एक बटे पाँच। तो कितना ज़्यादा खाया उसने, एक बटे पाँच भाग ज़्यादा खाया। तो इस प्रकार से आप इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। बहुत आसान प्रश्न है, भिन्नों से संबंधित प्रश्न है ये। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, अंतिम प्रश्न है आपका, क्या दिया इसमें, माइकल ने एक तस्वीर में रंग भरने का कार्य सात बटे बारह घंटे में समाप्त किया। देखिए क्या कह रहा है इसमें, माइकल ने एक तस्वीर में रंग भरने का कार्य कितना सात बटे बारह घंटे में समाप्त किया। वैभव ने उसी तस्वीर में रंग भरने का कार्य तीन बटे चार घंटे में समाप्त किया। किसने ज़्यादा समय कार्य किया और यह समय कितना ज़्यादा था। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं यहाँ पे माइकल ने एक तस्वीर लिख देंगे, क्या लिख देंगे, हल लिखेंगे, फिर लिखेंगे माइकल ने एक तस्वीर में रंग भरने का कार्य सात बटे बारह घंटे किया। वैभव ने तस्वीर में रंग भरने का कार्य तीन बटे चार घंटे में किया। तो वैभव कार्य कितना हो गया, तीन बटे चार, और माइकल का कार्य कितना हो गया, सात बटे बारह। अब प्रश्न क्या था, किसने ज़्यादा समय कार्य किया। अब यहाँ हमें तो मालूम है कि माइकल ने कितने घंटे किया, यहाँ आप चाहे तो घंटे लिख देंगे सात बटे बारह, और वैभव ने तीन बटे चार। तो हमें इनके कार्य मालूम है। अब किसने अधिक किया, इसे करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, दोनों के हर समान करना पड़ेगा। हम इसको डायरेक्ट हल कर सकते हैं, समान हर इसके कैसे करेंगे, वैभव का लिख लिए तीन बटे चार। अब हमें यहाँ पे इसका बारह है, तो वैभव का हर को भी बारह लाने के लिए क्या करेंगे हम, तो चार में तीन का गुणा कर देंगे तो अंश और हर दोनों में तीन बटे तीन का गुणा किए, तितर का नौ, तीन चौके बारह, तो ये नौ बटे बारह किसका होगा, वैभव का। और माइकल का हर क्या था, बारह था, इसलिए इसको हल करने की जरूरत नहीं। तो माइकल ने कितना सात बटे बारह और वैभव ने कितना कार्य किया तस्वीर पे रंग भरने का, नौ बटे बारह। अब दोनों के हर समान है तो आप बता सकते हैं कि कौन बड़ा है, नौ बटे बारह बड़ा होगा। जिसका अंश बड़ा होता है, हर समान होने पर जिसका अंश बड़ा होता है वह बड़ा कहलाता है। तो ये हमने लिख दिया नौ बटे बारह किससे बड़ा है, सात बटे बारह से। तो प्रश्न तक किसने ज़्यादा समय कार्य किया, तो आप बता सकते हैं वैभव ने ज़्यादा कार्य किया। किसने किया, वैभव ने, क्योंकि इसका ये नौ बटे बारह है और यानी तीन बटे चार। फिर समय कितना ज़्यादा था, अब कितना ज़्यादा समय कार्य किया ये आपको निकालना है। तो किसने वैभव का कार्य में से हम किसके कार्य को घटा देंगे, माइकल के कार्य को घटा देंगे। अब इसको घटाने के लिए तीन बटे चार में से सात बटे बारह घटाएंगे। हर समान है क्या, नहीं है। या तो आपको पहले हमने इसके पहले कार्यपत्रकों में हर समान करने की विधि बताए थे, वैसा कर सकते हैं, या इसके हर देखिए यहाँ चार है और बारह, इसका लघुत्तम क्या आएगा, बारह। बारह क्यों आया, ऐसी संख्या लघुत्तम होती है जिसमें दोनों हरों का भाग चल जाए, चार का भाग भी बारह में चले जाता है और बारह का भी, तो इसका लघुत्तम कितना हो गया, बारह हो गया। अब देखिए अब हम क्या करेंगे, जो तीन बटे चार का हर है चार, इस चार का भाग किसमें देंगे, बारह में। चार का भाग बारह में कितने बार गया, तीन बार, और उस तीन का इसके अंश वाले तीन से गुणा कर देंगे, तीन गुणे तीन, फिर ऋण का चिन्ह लगा दिए। बारह का भाग बारह में कितने बार गया, एक बार, और उस एक का गुणा किससे, जो सात बटे बारह है इसके अंश से गुणा कर देंगे, सात से गुणा करेंगे, सात गुणे एक, तीन का तीन में गुणा किए नौ, सात का एक में गुणा किए सात, नौ में सात घटाए कितना आया दो, कितना आ जाएगा यहाँ पे, नौ में से सात घटाएंगे तो कितना आएगा, दो आएगा, दो बटे बारह। अब देखिए यहाँ पे वैभव ने दो बटे बारह, दो बटे बारह को आप और तोड़ सकते हैं तो क्या हो जाएगा, दो एकम दो, दो छिंग बारह, एक बटे छः घंटे ज़्यादा कार्य किया। यहाँ थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे, हमने नौ में सात को घटाए थे तो कितना आ गया था, एक लिख दिए थे, एक नहीं आएगा, दो आएगा। इस प्रकार से आपका प्रश्न चार यहाँ पे समाप्त होता है। प्रश्न चार के साथ जो आपका भिन्न का कार्यपत्रक पंद्रह है ये कंप्लीट हुआ। यदि आपको हमारे द्वारा भिन्न का कार्यपत्रक पंद्रह बताया गया ये अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल ideal Dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।